आप सब कैसे रहें तो यह कुछ हम बनाने का आपको तरीका बिनाती तो सबसे पहले हम फाइल करते हैं थो वर गटा पालगेए तो पहली हमेल करें हिर्सक्त कि शाइन कर रही हूं तो इसकी रब करेंगे इसको पूरा इस तरी के से तो आप देख सकते हैं मैंने बफ कर दिया है बफर से और इसके बाद देख सकते हैं यह मैंने बेसकोड लिया है तो आमें चलका बेसकोड लेंगे तो मेरी फर्स लेयर जो रहेगी बेसकोड की रहने वाली है कोड़ इन पर अच्छे से अप्लाई करेंगे बेस कोड़ तो इपर में क्योर कर चुक्त हूं सेकंड बार भी हम लगा रहे हैं जैल पोलिश का सेकंड कोड है यह तो बहुत अच्छे साप्लाई करेंगे चारो तरफ प्रैसों स्नेल्स के लिए और इसे लैंप में क्योर करेंगे एक मिनट के लिए तो यह में किस्ट्र टोप अप्लाई करने वाली हूं प्रैसों स्नेल्स जो बना रहे हैं तो थोड़ा थीक होता है और जैसे हम हां यूज करते हैं तो हल्दी के दाव वगरा भी नहीं आते हैं इस पर क्रिस्ट्र टोपड पर एक बैने पिटी यह भी है अब तो पूरी तर अप्लाई हो रही है इस पर इस टोण अप्लाई करके कोई भी डिजाइन भी ना सकते हैं तो आप देख सकते हैं यह मैंने क्रिस्ट्र टोपड लगा रखता है और लैंप में भी क्यों नहीं किया है और थोड़ा सब्सक्राइब किस्ट्र टॉड लगांगे अपने डोटे डोल पे लेंक तो आपलाए कर सकते हैं आप एसां तरही किसी भी शेप में और किसी भी डिजाइन उप लगा सकते हैं तो मैंने कुछ रेडी भी कर रहे हैं प्रैसों से बनेंगे जब आपको लगता है कि मैंने स्टॉन अपने पर्टिकॉलरी एक अच्छा सा डिजाइन रेडी कर दिया है तो आप लैंप में क्यूर कर दीजिए और क्यूर करने के बाद आपका रेडी हो जाएगा नेल इस तरी के सब्सक्राइब करने वाली हूं और आपको पदा चल जोगा है कि किस तरी से प्रैसों से नेल्स बनेंगे तो आप घर बैठके प्रैसों से भी बना सकते हैं फ्रैंड्स तो रेडी कर रहा है प्रैसोंस के लिए डिवाइन देख सकते हो तो कुछ मैंने प्रैसोंस बनाए हैं जो मैं आपको जिखाने वाली हूं तो आप भी प्रैसोंस बना सकते हो परस्ट मेरा ये वाला प्रैसोंस देखो बॉक्स है तो ये नेल्स मैंने खुद रेडी करें ये मैट में है एक और है ये ग्लोसी में है तो आप वैलेंटाइन दे के लिए कोई सुन्दर-सुन्दर नेल्स बना के ये ऐसे तेल करने के लिए भी परपस से बना सकते हैं तो अलब्मोस के अधीर मेंके प्रोफेशनल के सारे प्रोडक्त लेकर मैने ये नेल्स रेडी करें हैं तो ये 5-g वाली ग्लू रखी है आपकी मर्जी आधि छोटा भी ग्लू रख सकते हैं तो मैने एक पॉलिफिक्स का ग्लू रख है इस मे पॉसाति साथ ये नेल्स बनाए है प्रोसेस सिम यही रहेगा अगर मैट करना है तो उपर का जो मैट कोड़ लेना पड़ेगा बस यहां मैंने लिया है और यह मैट लुप है तो इसके लिए आपको मैट यूज करना पड़ेगा मैट लुक देने के बाद फिर आप स्टोन लगा सकते हैं जहां भी स्टोन लगाना है तो पहले हलका सा आप ग्लोसी टोपड लगा कर स्टोन रखकर चूर करा दीजिए अगर यह वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करें पेज को सब्सक्राइब करें तो आज आपने जो सीखा है प्रैसों स्नेल्स बनाना सीखा है तो आप भी बना सकते हैं घर बैठें